कि वेल्कम टू ओल स्वागत आप सभी का आरसर यूट्यूब चैनल पर हम आच चुके हैं अभी लाइव स्लेक्शन बेच की एक और जबर्दस क्लास में और यह क्लास रहेगा आपका लेक्शन नंबर आपका इसकी इपन बात करें थे लेक्शन नंबर आपका 72 सेलेक्शन बेच थर्मल प्रोपर्टीज पार्ट फोर वैसे पार्ट तीन में अपने इसको कंप्रेट करने का प्रियास कर रहे थे लेकिन काफी सारे कंसेप्ट बच गहे थे जो हीट का ट्रांसमिशन है उससे रिलेटेड बहुत अच्छे क्यूशन एक्जाम में बनते हैं लोज के रिगार्डिंग क्यूशन बनते हैं बहुत अच्छे च्छे तो वह आज हम इस क्लास में थर्मल प्रोपर्टीज का एंड गेम करने वाले हैं यानि इसको फिनिस करने वाले हैं अगर आपने इसका लेक्चर 1,2,3 अगर मिस कर दिया है तो मै आपर आज हम थर्मल प्रोपर्टीज को फिनिस कर देंगे एंड कर देंगे जैसा कि मैंने आपको बताया कि थर्मल प्रोपर्टीज में लास्ट टोपिक जो आज हम डिसकस करने वाले हैं वो हमारा है हीट ट्रांस्मीशन यानि उसमा संचरण इसके रिगार्डिंग बहुत या अच्छे-चे कुईशन बनते हैं बहूत या थे चीकलास को फूल करने वाले हैं तो जो बच्छी एक बार क्लास में आ चुके हैं वागे जैसा कूल रिपलाइ कर दीजीये कमें चैशन में और लाइक बटन में ऑक बार प्रजेंट लगा के अपनी जो उपस्तित हैं उसको बता दीजिए कि हम present हो चुके हैं अपनी जो present उसको लगा दीजिए ठीक है तो यह काम आपको सबसे पहले करना है और अगर हो सके कि class को share कर देना है तो class को share भी फटा फट कर दीजिए ताकि हम फटा फट concept start इसके कर दें तो class start करूं इससे पहले एक information जो मैंने आपको बता ही है क्या कि यह अनकेडमी का मेरा profile है आप देख पा रहे होंगे अनकेडमी profile पे किस तरीके समने इसको आपका प्यार और support मिल रहा है यह total worst time है यह last 30 days है यह आपके आर्मी आरेंसर की जो आर्मी है यह और 6K dedication देख रहे हैं आप यह आपका dedication है यहाँ पर 6K का जो आप ही नहीं हमें support करके तयार किया है अगर कोई बच्छान academy पर join करना चाहता है free classes तो यह मेरी top आपकी जो टॉप आपकी जो 21 hundred cushion series है उसकी classes है one by one देखिए यह पार्ट आपका 24 यह 23 यह 22 यह आपका 20 2019 इस तरीके से यह आपके पार यह आप पर मैंने डाल रहे हैं तो अगर कोई बच्छान academy पर free classes यह special class है फ्री है अगर कोई बच्छा जोइन करना चाहता है तो जोइन कर सकता है description में link दिया हुआ है special class का यह special class है free of cost है सुबह 8 बजी होती है daily सुबह 8 बजी होती है daily जिन बच्छों को नहीं पता जिनोंने जोइन नहीं किया उनको बता दू और इस class में हमेशा 3000 से उपर लगबग 3000 के आसपास बच्छे लाइव रहते हैं Dani से 300,500 के आसपास ठीक है इस इसके लाग जो बच्छे अनकरेडमी प्लस पर जोइन करना चाहते है जोए नाकरेदमी मिद्यों करना चाहता है अनक्रेड़ी का लंडिंग ड्री सेलेक्ट करें उसके बाद में gate subscription पर क्लिक करिए उसके बाद में अगर आप 3 मंद के लिए जोइन करना चाहते हैं अगर आप 6 मंद के लिए जोइन करना चाहते हैं तो उसको select करें उसके नीचे code का option आएगा capital letter में RSR आप code यूज़ करेंगे then आपको 10% discount मिल जाएगा यहाँ पे proceed to pay pay click करने पे code RSR capital letter में मैंने यहाँ पे लिख दिया है तो यह आपकी information हो गई है 10 table में बता दूँ top 2100 question series है वो सुबह 8 बज़े एन academy के special class में उसके बाद में selection base की यह जो class आपकी चल रही है वो 11 बज़े RSR YouTube channel पे उसके बाद में the warriors base course में maths की concept class 12 बज़े यह भी RSR YouTube channel पे होती है उसके बाद में maths top 1000 question series top 1000 question series यह start होती है आपकी डेड़ बज़े यह भी आपका RSR YouTube channel पर ही start होती है यह class का schedule था जो मैंने आपको बताया है अब फटापर से heat transmission की जिसकी बात अपनिया पे कर रहे थे इसको start करते हैं हाउस्द जोस के साथ में reply कर देजिए start करते है heat transmission क्या है उसमा का संचरन क्या है मतलब जो heat है उसको एक object से दूसरे object में किस तरीके से उसका transmission हो रहा है conduction की थू हो रहा है radiation की थू हो रहा है या conviction की थू हो रहा है इनकी बार में अपने याँ पे बात करने वाले है यानि heat का एक object से दूसरे object में किस तरीके से transfer आपको यहाँ पर किया जा रहा है उसी के बार में अपने याँ पे discuss करने वाले है तो देखें यहाँ पे मैंने क्या note किया है उसी के बार में discussion सबसे पहले heat का transfer एक object से दूसरे object में होगा लेकिन यह चीज में clear कर चुका हूँ heat जब ही transfer होता है जब एक object के पास उसमा उसका temperature ज्यादा हो दूसरे object के पास heat यानि temperature कम हो तो high temperature वाले से heat low temperature वाले object की और तब तक उसका transmission होता रहेगा उसका संचर्ण होता रहेगा उसका इस्तानांतन होता रहेगा जब तक दोनों का temperature बराबर नहीं हो जाए यह बात आपको समझनी होगी मैंने यहाँ पे लिखा है उसमिये उर्जा का उचताप वाले object से low temperature वाले object की और संचरित होती है इस पिंड एक पिंड से दूसरे पिंड में एक object से दूसरे object में heat का transmission तीन प्रकार से होता है यह चीज बहुत एम होने वाली है यहीं से अमारी कहानी स्टाट होती है यहीं से हमारी कहानी स्टाट होती है बिटा किलियर है रेड़ी स्टाट करें बिटा इधर से यहां तक किलियर है basic information अब लगेगी आग अब जड़ा focus करिएगा पूरा 100% यहां पे पूरा का फूरा focus मुझे प्रते एक बच्चे का class में चीए क्योंकि class में ही आपके concept अगर किलियर करने है तो आपको focus करना पड़ेगा feel करना पड़ेगा इन चीजों को देखिए सबसे पहले अगर मैं यहां पे बात करता हूँ यहां पे जो heat transmission के जो method है उनमें देखिए meta conduction ठीक है convection शंवन और आपका radiation यानि weekend विद्धी इसको तीनों को एक diagram में समझने के लिए मैंने यहां पे आपके लिए एक diagram रखा है एक image मैंने बनाया है उस image को समझिए सबसे पहले अगर अपने बात करते हैं conduction की चालन की यहां पर देखो चूला हमने जला रखा है और यहां पर आग जला रखिए इस आग में हमारे पास कोई रोड है कोई चालक छड़ है और उस चालक चड़ को उस आग में लगा के रखा हुआ है ठीक है इस तरीके से अगर मैं यहां पर बात करूं जैसे for example के लेगा और यह सीरा गर्म होने लगेगा दिरे दिरे यह जो हीट है वह आगे की और बढ़ेगा हमारे हाथ की और आएगा यानि लगातार यहां से यहां तक हीट ट्रांसपर हुआ है और वह हुआ है इस रोड में चालक छड़ में यानि जो आपका जो मीडियम उसको मिल रह है यह आपका रोड दे रहा है और उस हीट को पाकर इस रोड का अगला सीरा मुड़ चुका है बैंड हो चुका है ठीक है यास अभी चेक करिए बटा एक बार कुछ इश्यों आ रहा है क्या जड़ा देखिए एक बार कि अग्मूर्द ॐ रागे टेकनिकल फोल्ट झाल आ जड़ा बताई के और पंस टेकनिकल फोल्ट है mm बना भंस टेकनिकल फोल्ट चल रहा है क्या बताई है बाख गया हमविज़ए ओक से हावब क्लिवह बथा बना यडिर से और हमगे कमेंट करके अभी ओके एक बार जरा कमेंट करके बताईए किलियर है ओके यास यास ओके कुछ टेकनिकल फोल्ट आगे बीच में ठीक है चलो हाँ तुम्हें क्या समझा रहा था आपको जरा ध्यान दीजी बिटा जरा ध्यान दीजी में क्या समझा रहा था कि यह जो रोड का आगे का इसा है वो टेमपरिचर लेके यानी हीट लेके उसमा लेके बेंड कर गया है मुड़ गया है इसके लिए एक मीडियम जरूरी था यहां से यहां तक हीट को जाने के लिए यह माद्यम उसको मिला और यह हीट का यहां से यहां तक क्या हो गया कंडेक्शन हो गया उसका चालन हो गया ठीक है बिटा यहां से यहां तक हीट उसको मिल गया है हीट का ट्रांसपर हो गया है यहां पर हमने इसको उसमा दिया था लेकिन हीट यहां तक पहुंच गया कौन से में तड़ से कंडेक्शन के दुआरा अगर नमबर टूपे अपने बात करते हैं कान्वेक्शन यानि सवहन आप मुझे बताइए आग हमने यहां पर जलाके रखी विए हाग हमने यहां पर जलाके रखी विए सर्दी का मोसम हैं अपने हाथ से करें अपने हाथ से करें तो अपने को हलका हलका मैसुस होगा कि यहां पर टेंपरेचर जो उपरी हिस्सा है अपने हाथ हमारे को कुछी देर बाद में गर मैसुस होने लगेंगे यानि किर्णों के रू अभी मैं इसको point to point discuss करूंगा one by one जरा ध्यान दीजिएगा एक होते रेडियेशन के द्वारा मतलब विकेंड के रूप में किर्णों की रूप में जैसे सूरिय से प्रकास प्रत्वी तक आता है कौन से में तड़ से आता है कर देंगे हाउस दोजोस के साथ में फटापड से सारे बच्चे एक बार फटापड से रिप्लाई कर देंगे और फटापड से कॉंसेप्ट अपना के लिएर करने वाले है यह सर शाबास कि चलो देखे विड़ा ओके सबसे पहले अपने देख रहे हैं आपे कंडेक्शन चालन हाई सर चलो जी स्टार्ट करते हैं सबसे पहला कॉंसेप्ट अपना कंडेक्शन यानी चालन फील करिए इसको समझे यह अज्यकोई हीट मिल रहे हैं अभी रेस्ट में अब देखे के सात मूं करने लगेई और यह मुआमेंट आगे की तरफ दरह बढ़ रहा है यहांस रहे हैं और यहीइदगी साथ मुमेंट आगे की तरफ बढ़ेगा यानि जू अपनी पास जो ता जो चालन अनुं है वह प्रोसेज आगे की और बढ़ता जा रहा है यह प्रोसेज आपका आगे की और बढ़ता जा रहा है आप मुझे यह चीज बताइए यहां से यह जो हीट है वो यहां पे ट्रांसपर हो गया क्या यह molecule यहां से यहां का जो molecule था क्या वो चलके गया है क्या वो चलके गया है वहां तक बताईए ज़रा मतलब इस conduction method में heat transfer में heat के transmission में कोई भी medium का particle movement नहीं करता है वो एक दूसरे को heat को pass करता है उर्जा का संचरण करता है इस ता नांतन करता है अपने पडोसी को पडोसी अपने पडोसी को और यह प्रोसेज चलता रहेगा एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल की और इसे ही कहते हैं conduction यानि conduction of heat उस्मा का चालन इसे कहते हैं conduction of heat जिसमें एक molecule वाल जो स्टार्टिंग जो heat ले रहे हैं वह molecule heat लेके देखो जल्दी जल्दी उर्जा लेली अब आगे की और energy को transfer करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यह हमारा conduction पहला concept जिस पर हम बात करने जा है ठीके बीटा यह सर आगे देखिए आपको notes में क्या लिखना है इसका definition अमसर क्या लिखे notes में वह definition देखिए कि उसमा संच्रण की वह है विदी यानि heat transfer का एक ऐसा method एक ऐसी विदी जिसमें अपना कोई particle अपना कोई कण अपने खुद का इस्तान है जहां पे उसको रखा गया है उसको बीना छोड़े अपना इस्तान बीना बदले दूसरे particle को दूसरे कण को heat का transmission कर दें उर्जा का इस्तानांतन कर दें इसे ही कहते हैं conduction इसे ही कहते हैं challenge यही process है हमारा challenge मैंने आपको diagram में समझाया है कि एक ऐसा method heat transmission का जिसमें particle अपनी जगह पे रहके heat को पड़ोसी को transfer करता है और इस प्रकार से heat एक terminal से दूसरे terminal की और transfer होता है इससे कहते हैं conduction of heat ठीक है पहला definition पहला आपका visual effect concept दिमाग में image बन गया होगा कि conduction क्या है इसको अपन कैसे deal कर सकते हैं अब इसके कुछ special point है जिनके द्वारा बनने वाले जो क्यूशन है उनको तयार करेंगे point to point one by one सबसे पहले देखिए पहला point आपका पहला point क्या है यहां पर देखिए बिटा आप एक बार इस डाइग्राम को तो फील करिए समझ यह यहां पर माल लिजिए अपने एक candle लगा रहा रहा है और यह एक road है इस road को अभी मैंने घर अब अभी गरम करने इस टार्ट किया है आप notice कर रहे है इसका heat यह red color में क्या जा रहा है यह heat एक सिरे से इस end से इस end की और देखना अब स्टार्ट हो गई है देखना अब स्टार्ट हुआ है आप देखिए लगातार हीट आगे की और बढ़ रहा है क्या यह रोड के यहां की जो मोलिक्यूल से वो इदर जा रहें नहीं सर तो मैंने क्या लिखा उपर देखे ज़रा उसमा का ट्रांसपर हीट का ट्रांस्मीश यानि होट टर्मिनल से गरम सीरे से जो आपका कॉल्ड टर्मिनल है ठंडा सीरे है उसकी और उसमा का संचन होता है यानि उसमा गरम सीरे से ठंडे सीरे की और परवाईत होती है माध्यम के कण दोलन करते हैं पर अपने स्थान को नहीं छोड़ते हैं दोलन करने का मतलब है य vibration यह vibration करेंगे लेकिन अपनी जगे पे रहके करेंगे यानि यह विरोध कर रहे हैं यह माल लीजिए लेकिन अपने कानून काईदे में रहे कर ठीक है यह देखिए जगे जगे vibration हो रहा है और अपना heat आगे की और ट्रांसपर किया जा रहा है यहीं चीज मेंने समझाइए पहला प्रोपर्टी कंडक्शन का पार्टिकल मुमेंट नहीं होगा अपने इस्तान पे रहकर एनरजी को एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल की और ट्रांसपर करेगा आगे की और बढ़ाएगा के लिए बटा शाबास चलो जी आगे चलें दूसरे पॉइंट पे दूसरा पॉइंट दे के इसका क्या है पहला पॉइंट बढ़ा सभी बच्चों का के लिए यह राइट और रॉंग स्टेट्मेंट के बहुत अच्छे सवाल इदर से तयार होने वाले हीट ट्रांसमिशन का क्यूशन बहुत गजब बनता है हलवा सवाल नहीं होगा अच्छे लेवल का क्यूशन होगा सोचना पड़ेगा ठियोरी के क्यूशन को भी राइट करने के लिए ज़रा ध्यान दीजिएगा दूसरा पॉइंट क्या है इसका चालन के लिए कंड़क्शन के लिए मीर्डि चलन के सीरे पे जा रहा है यह रोड के अंदर चलके जाए रोड क्या है यह चणा क्या है मीडियम है यानि जो आपका कंड़क्शन किद्वारा जो हीट का ट्रांसपर हो रहा है कूश के लिए मेडियम बहुत ज्यादा जरूरी है यह. नंबर टू प्रतेख सॉलजर का क्कि फिलियर हो जाना चीए ठीक है यस को आगे चले विटा चलो यह आपका हो गया दूसरा पॉइंट उसके बाद में अगर आगे बढ़तें तीसरे पॉइंट पे तीसरा पॉइंट आपका क्या है यह एक ध्यूमी प्रक्रिया है विटा जो रोड है वह एक सिर्ज से जो उसका ल गरम किया तुरंत यह सीरा गरम हो गया ऐसे बिलकुल भी नहीं होता है कांटेक्शन हिट ट्ररांसमीशन का मेंटर वह पूँछ सकता हैख सवाल बढकर आपको एजटेज मिलेंगा इसको आपको clear रखना है clear करना है clear विटा आगे चलें दूसरा point हो गया तीसरा हो गया चोता point देखिए क्या है एक-एक point से एक-एक सवाल बने गया इसलिए मैंने इनके point बना के डालें ताकि उन सवालों को आप clear कर सको उन सवालों को आप तैयार कर सको ठीक है yes देखिए जिस माद्यम से उसमा परवाइत होती है जिस मीडियम से heat का transmission होता है उसका ताप बढ़ जाता है अगर road को हम गर्म करते हैं एक सिरी को गर्म कर रहे हैं तो road का यह सिरा गर्म होके दूसरा सिरा भी गर्म होता है कुछ दिर बाद में तो इस दुरान उस road का खुद का भी temperature क्या हो जाता है बढ़ जाता है ताप बढ़ जाता है जिसकी बात मैंने अभी आपके साथ किया है यानि उस medium जरूरी है कोई भी medium हो समझ वह बात कोई भी medium हो उसका temperature बढ़ जाएगा क्योंकि conduction के लिए medium जरूरी है medium से होके heat जाएगा तो उस medium का खुद का भी temperature बढ़ जाता है ताप बढ़ जाता है के लिए ने बिटा यहाँ पे जैसे road का temperature बढ़ गया ना road क्या था? medium तो road गर्म हो गया देखी इदर यह road गर्म हो जाएगा यह road आपका गर्म हो गया तो यह road क्या है medium यानि इसका भी ताप क्या हो जाएगा आपका बढ़ जाएगा जिस पर पनिया आपे बात कर रहे हैं यह हो गया आपका तिसरा point यह हो गया चोथा point आपका पांचवा point क्या देखिए चालंग पदार्थ की सबी अवस्ताओं में शंभव है बेटा जो conduction यह भी बहुत important सवाल बनेगा transmission ही transmission का method कौण सा conduction यानि heat transmission by conduction कौण सी कौण सी state के लिए valid है solid, liquid और gas इसने क्या कहा सबी अवस्ताओं के लिए यानि चालंग पदार्थ की सबी अवस्ताओं के लिए heat transmission valid है लेकिन medium जरूरी होगा माद्यम के बीना heat transmission नहीं होगा एक एक line से एक सवाल बनेगा, वही सवाल मैंने आपके यहाँ पे note करवाए है वही सवाल आपको अपने notes में डालने है ठीक है आगे बढ़ते है point number आपके 6 पे point number 6 क्या है जब दरवे या gas को उपर से गर्म किया जाता है तो इन में उपर से नीचे की और उसमा का संचरन होता है चाहे बेटा, liquid हो, चाहे gas हो अगर उसको उपर से गर्म किया जाता है तो उपर से नीचे की और मतला अप से डाउन की और क्या होता है बिटा हीट का Transfer होता है वो तो सीधी सी बात है जिस साइड से टेंपरेचर दिया जाएगा उसी साइड से टेंपरेचर लो टेंपरेचर की और Flow करेगा उसमा का संचरण होगा तो यही चीज इदर समझाने निचे से गर्म कर रहे हैं निचे से उपर क्योंड जाएगा डिपेंड करता है कि आप heat किस साइड से उसको प्रवाइड करवा रहे हैं ठीक है यह होगे आपका उसके बाद में point number seven टोसो में केवल चालन संभव है अब यह कह रहा है टोसो में केवल चालन कंडक्शन का जो मेतड़ है वो टोसों के लिए वेलिड है दर्व है और गेस को heat transmission होगा लेकिन किसके रूप में कंडक्शन के रूप में वो solid के लिए होगा ठीक है क्योंकि अभी अपन बात करेंगे convection की बात करेंगे और radiation की भी बात करेंगे अभी आगी जो point आएगा उसमें टोसों में केवल चालन संभव है convection है आपका या जैसे अपन बात करें आपका radiation है वो चीज़े नहीं यहां पे केवल और केवल solid के लिए केवल conduction है जबकि conduction liquid में भी होगा gas में भी होगा solid में भी होगा लेकिन solid में केवल conduction होगा बाकी convection या radiation नहीं होगा उनकी बात में अभी आगे करने वाला हो यानि इसमें केवल conduction होता solid में convection या radiation नहीं होगा यह बात आपको याद में रखणी होगी पॉइंट नंबर 8 क्या है एधात्विक ठोस यानि आपका non-metallic जो substance है एधात्विक ठोस है वो और तरलों में चालन अणों के कमपन के कारणे होता है अतवे दुर्बल चालक होते है यानि जो एधात्विक ठोस है non-metallic आपके solid है या कोई liquid है उसकी जो molecule से वो vibrate करते है और उस vibration की दोरन heat का transfer होता है और जाका इस्तानांतन होता है इसलिए इनको दुर्बल चालक में count करते है यानि जितना conduction conductor में होता है ठोस चालक में होता है उतना liquid या solid में होगा यह चीज़ बताने की कौसिस हो रही है point number 8 तक clear है बिटा clear है okay आगे चले clear है यहां तक point clear है one by one जरा बताई फटापट से एक बार comment करके यहां तक clear है बिटा फटापट से चले आगे जल्दी से एक बार reply करिए point number 8 तक clear है मैं एक एक point में एक एक सवाल बढ़ा के आपको बता रहा हूं क्योंकि point से ही right or wrong statement की बहुत अच्छे execution आपके यहां से बनने वाले है दात्विक टोस में यानि जो metallic solid है अभी मैंने बताया था आपको दात्विक टोस metallic solid दात्विक टोस है में number of free electrons बहुत ज्यादा होते हैं जो की heat transfer को मैं हीट को अपने साथ लेके जाते हैं heat transmission में अपना काम करते हैं और तार्थ वे उसमा के अच्छे चालक होते हैं अगर दात्विक solid है मैंने बताया था metallic solid है तो उसमें heat transmission बहुत अच्छे से होता है heat को बहुत अच्छे से एक terminal से दूसरे terminal प्लेके जाते हैं यानि वे heat के बहुत अच्छे conductor होंगे उसमा के बहुत अच्छे चालक होंगे good conductor of heat कौन metallic आपक solid दात्विक चालक है good conductor of heat heat यानि उसमा के बहुत अच्छे चालक होते हैं बेटा पॉइंट नमबर आपका के लिए रहे आठ आठ नमर का है दात्विक्टोस तरल बेटा कोई भी liquid पानी ले लो non-metallic substance ले लो समझे लिए बात जो conductor नहीं है कोई भी non-metallic उसमें heat का transmission उतना ज्यादा नहीं होगा जितना लोए की रोड को गर्म करने पे होगा लोए की से दात्विक सोलिड उसमें heat transmission बहुत जल्दी होता है क्योंकि उसमें number of electron बहुत ज्यादा होते हैं पॉइंट नमबर नाइन तक आपका के लिए हैं अब आगे अपन बात कर रहे हैं convection की संवहन की बताईए यहां तक के लिए बिटा यहां तक के लिए बिटा यहां तक के ल का कन्वेक्शन यास बहुत अच्छे जल्दी बताईए अपने अगले पॉइंट पर क्लियर करते हैं बहुत ही जबर्दस पॉइंट है आपका चाहबास अब आपका कमेंट आता है कमेंट तुरह डिली आता है convection शंवहन क्या होता है पहुत ही बढ़िया गजब का टॉपिक है convection और संवहन बेटा इसमें क्या होता है जैसे solid में क्या हो रहा था अगर रोड के एक टर्मिनल को गर्म करने पे उसके particle वाइबरेट करके heat को एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल को transfer कर रहे थे खुद चलके नहीं जा रहे थे खुद चलके नहीं जा रहे थे लेकिन convection में यानी इसका उल्टा होता है इसमें जो आपका मेडियम है उसके particle एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की और transfer होते हैं एक्जामपल देखे आपको समझ में आ रहा होगा है यह आपको मैंने रूम हीटर लगा रहा है मालीजे रूम को गर्म करने के लिए अपने इसको रूम के एक कोड़े में रखा हुआ है लाइट में लगाया और इसने मतलब हीट जनरेट करना स्टार्ट कर दिया इसका जो हीट वो एक कोने से पॉर्म के बाकी जो कोने वहां तक इसके जो मीडियम अपने जो माद्दे मिल रहा है उसको हवा का उसके जो particle है वो एक सिरी से दूसरे सिरी की तरफ जाएंगे और प संवन को समझने के लिए एक छोटा सा इमेज मैंने आपके दिमाग में लगा दिया है वो देखिए क्या है मैंने यहां पर एक मालो यह आपका रूम हीटर है यहां पे मैं लगा दिया है और इस रूम हीटर के आसपास में जितने भी है आपको रेड डोट दिख रहे हैं यह यहां से लिया इधर जाके फेल रहे हैं देखो अब इनका आकार देखो कैसे चेंज हो रहा है यास यह देखे और हीट लेकर दूसरे को जाके चेंज कर रहे हैं यानि यह खुद चले जाएंगे उसके बाद में जो इधर आएंगे वह भी गर्म हो जाएंगे और पूरा रूम हमारा गर्म हो जाएगा इस प्रकार इन पार्टिकल के मौसन से यही जो हमारा मेतड है वही कन्वेक्शन है वही संवहन है समझ में आया बेट के लिए नविटा यह प्रोसेज आपका रहेगा लगातार यह प्रक्रिया चलती रहेगी और एक जहां पर उसको हीट मिल रहा है वहां से उसमा रूम के बाकी कौनों में इस तानांतरित होती रहेगी चलती रहेगी उसका ट्रांस्मीशन होता रहेगा है अग्र faλη हो रहेगा इसके लिए कैसे लिंक होता है उसके लिए मनीवनक कर देंगे गवर फॉरमाइयेगा क्या की उसमा चालन यानी हीट ट्रांस्मिशन आ का एक ऐसा मेथड कौन का कन्विक्शन कर इसमेघए excitement का एक एसा मिठ CR इसमें उस्मा का दर्वे कणों की गती के द्वारा इस्तानांत्रित होता है संभन कहलाता है जो दर्वे कण है जो आपका पार्टिकल है उस मीडियम के लिए जो भी मीडियम उसको दिया जा रहा है उसके पार्टिकल के मुवमेंट से उसके मोशन से जो भी हीट ट्रांसमिशन कॉप के अंदर की इसतती है और यह कप के बाहर की स्तती आपको दिख रहे होगी यह कोट नीचे आए और जा रहा है क्निन एपर ज़ाने को मिलेगा लगातार particle move करते रहेंगे और heat का transmission particle form में एक इस्तान से दूसरे इस्तान की ओर होता रहेगा के लिए यहां से definition समझाईए मैंने केवल केवल definition समझाईए बिटा केवल definition समझाईए हब इसके कुछ method देख लेते हैं इसके कोई burner रखावा है यानि heat देंगे मालों गेस का चूला रख दिया हमने गेस कौन कर दिया उपर कोई container रखावा है और उसमें माल लिजिए कोई पानी भर दिया दूद भर दिया है कि कुछ भी है कोई medium रख रहे हैं यह देखिए आप इदर से अब हम क्या कर रहे हैं convection जो current है समवन जो दा रहा है उसको फिल करेंगे डाइग्राम में यहां से उसमें आ रही है यह प्रोसेज नीचे आएगा उपर से नीचे वाला उपर चला जाएगा पिर उपर से नीचे आएगा नीचे वाला उपर चला जाएगा यानि इसका मतलब क्यों रहा है कि जो मीडियम आपका लिक्विड का जो मीडियम है उसमें दो इस्तानों पर गनतों में अंतर के कारणे द небольш परवाव में गरम कणों के उपर होड पार्टीकल उपर की और कोई उनका नीचे की और जो मोशन होता है जो पर करने पर होती है संवान कहला था है और वह भी आपका नेचूरल कन वेक्शन इसको गर्म करेंगे ओपर चला जाएगा नीचे फिर वह गर्म होगा फिर उपर चला जाएगा ठीक है उर्जा लेके उपर की सत्य पर इस प्रकार अपना जो यह पूरा का पूरा लिक्विड है जो भी अपने पानी वगेरा इसमें भरा है वह नेचुरल कंवेक्शन के रूप में बिलकुल नॉर्मल कंवेक्शन के रूप मे पूरा का पूरा आपका लिकवैड है वो होट हो जाएगा गर्म हो जाएगा के लिर है why खेंड यह कंसेट्प द्यानी हैं आती ती रहेगी जाती रहेगी पेपर किलियर नहीं कोखा ठीक है यहां चलिए अब इन ने मर्जी आपकी चलिए देखते हैं आगे बढ़ते हैं अब आता इसका एक पॉइंट और जो आपका नेचुरिल कन्विक्षन था जो सम्माने सम्व्यन था उस कंडिशन में समवन धाराएं जो आपका कन्विक्षन जो करेंट है समवन धाराएं वो गर्म वायू को उप तरफ गर्म वायू उपर की तरफ वै ठंडी वायू को निचे तरक निचे की तरफ लाती है इसी कारण से उसमा पैंदे को दी जाती है तबकि ठंडक उपरी भाग में कराई जाती है मतलब यह सिद्धी बात है अगर किसी अबजेक्ट को हम हीट देंगे तो यहां पर निच सब्सक्राइब को देखने को मिलेगा किसी भी लिकविड के लिए ठीक है यस के लिए बिटा कि उसकी साइधा 26 पार्ट ओगए एकल 27 नंबर का होगा जिस ने जोई नहीं किया है क्लास के स्टार्टिंग में मैंने पुरा डिटेल आपको दे दिया है वीडियो को रिवर्च कर के देख लीजेगा ठीक है चलोày बत कर रहे हैं क्या बात है है यानि फ्री कोई रीजन है जहां पर ग्रिवीटि नहीं है called free region में इंट्ने में normal convection natural convection possible नहीं है क्योंकि hot particle हλके होने के बाद उपर चले जाते हैं क्योंकि उन पे gravity कम हो जाता है जो cold particle होते है पर gravity जादा लगता है वो नीच घाता है अगर gravity free region रीजन है कहीं पर अगर गुरुटवे free मुक्त छेत्र है तो वहां पर क्या होगा natural convection होना possible नहीं है बहुती कजब का सवाल है example दियावा है मुक्त रूप से गिर्तिवी lift या क्रत्रिम उपगरह में अगर कोई lift का free fall हो रहा है तो वहाँ पे natural convection हो सकता है कभी नहीं होगा क्या क्रत्रिम natural convection यानि आपका सामाने संवन हो सकता है अगर lift का free fall है या कोई आपका जो आपका artificial satellite है क्या उसमें natural convection हो सकता है बिल्कुल नहीं क्यों क्योंकि वहाँ पे gravity नहीं होता है वहाँ पे गृत्वे नहीं होता है के लिए नहीं मिटा के लिए नहीं मिटा बहुती अच्छा सवाल है जिसके बारे में पढ़ियां पे बात कर रहे है बहुती कजब का question है आगे बड़े मिटा अगले सवाल पे अगला सवाल आपका point number जो आपका next point है वो क्या है यादि दर्वे वे gas उपर से अगर कोई liquid है मैं यह बात बता चुक हूँ आपको अब पीछे बता चुक हूँ लिकविडिया आपका gas है अगर उसको उपर से गर्म किया जाता है ताकि संभन ने हो और उसमा का संच्रन चालन के द्वारा हो conduction के द्वारा हो यानि चालन के रूप में ही transmission हो convection के रूप में नहीं तो इसलिए आपका दर्वे या gas को उपर से गर्म किया जाए तो वहाँ पर चालन होगा conduction होगा convection नहीं होगा ठीक है? यस अगर अपन free gravity region की बात करे तो ठीक है? चलो अब आता आपका radiation तीसरा टाइप पहला होगे आपका conduction दूसरा convection यानि सवहन और तीसरा आपका radiation यानि विक्यंड विधी विक्यंड विधी जिसकी बात अपनियां पे कर रहे है बेटा ठीक है? यस यस देखे बेटा तो radiation यानि विक्यंड की बात करें विक्यंड की रूप में इट का transmission कैसे होता है इस पे तोड़ा सा बात करते हैं बहुत इंट्रस्टिंग आपका पॉइंट बनने वाला है radiation के रूप में आप चरह इस गोर इस चीज़ को गोर फरमाईए यहां पे हमने क्या किया है यहां पे आपका तोड़ा सा मामला है उलट उलट हो गया है ठीक है यहां पे हीट को उलट दिया हमने है के नहीं है मतलब हीट उलट चुका है हमने इस हीट से अपने हाथ से क्या है अपने हाथ से क्रहे हैं यहां पे radiation के रूप में radiation का जो method है उसके द्वारा हाथ से क्रहे हैं उसी के बारे में पड़ियां पर बात कर रहे हैं तो स्वाल का कंसेट अपंसिप्ट बनेगा वह क्या बनेगा उससे पहले इसका all yefn वो क्या है उसे पर बात करते हैं उसमरिसंचन की विदी एक ही Tансमिशन का ऐसा मेथड रीट राइसा मेथड जिसमें हीट के ट्रांसमिशन के लिए हीट के ट्रांसमिशन के लिए माध्यम के ताप को पारिवर्तित की बगेर होता विकेंड कहलाती है यानि जैसे सूरीय से प्रकास परत्वी पर आता है लगातार सूरीय से प्रकास परत्वी तक पहुंचता है किस प्रकार पहुंचता है आपको पता यह रेडियेशन जो मैतड है उसी मैतड के बारे में अपनियां पर बात कर रहे हैं यानि रेडियेशन मैत यहां तक के लिए रवेड़ा शबास शबास 600 प्लस आपके लाइक्स हो चुके हैं बहुत अच्छे दूसरों पॉइंट इसका क्या है थोड़ा सा बेसिक सवाल है नोट करिएगा बेसिक सवाल क्या है कि वास्तों में विक्रिण में विदूद चुम्ब की उर्जा यानि यहां पर पर कह सकते हैं आपका इलेक्ट्रो मैगनेटिक एनरजी का जो फो में उसमें इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेव विदूद चुम्ब की तरंगों के रूप में किसी माद्य में सं ये हो सकता है उदाण के लिए सूर्ये से विक और विक्रिनों के रूप में यानी जो सूर्ये है सनंकल अपने हैं वहाँ से हीट का transmission जो method है वो radiation के द्वारा होता है यानि उस्मा के रूप में मनलब सूर्य से प्रत्वी तक उस्मा पाउंस्ती है यह हमारा method रहेगा radiation का बताईए बिटा के लिए एक बार बच्चे कमेंट कर दीजिए ठीक है यस अब इसके कुछ basic सवाल और बनने सवाल है उन सवालों को मैं आपको नोट करवा देता हूं एक बार फटापर से वह क्या है तीसरा सवाल आपका क्या बन सकता है जो मैंने अभी अभी आपको बताया कि विकेडों के रूप में यानि transmission of heat अगर radiation method होता है तो उसके लिए medium required नहीं होता मेडियम मतलब transmission of heat अगर radiation की द्वारा होता है तो उसके लिए medium जरूरी नहीं है माद्यम जरूरी नहीं है मैं आपको किलियर करवा चुका हूं पॉइंट नंबर थैड पॉइंट नंबर फॉर क्या है इसकी चाल प्रकास की चाल यानि थ्री इंट्टू कि वेग से रहे से चल्के आएका लाइट का है वेलोसीटि 3 x 10 to the पाऊ़ एकट मीटर पार सेक्ट है तो इसका जो रेडियेशन का जो वैलोसीटी है के रेडियेशन का जैसे अपने का जैसे सबसे पहले और भाइओ तो बहुत स्लोव प्रोसेश एक टर मिल से दूसरे हीट पहुंचने में बहुत टाइम लगता है लेकिन रेडियेशन देखी आप उसमा का ट्रांस्मीशन ही ट्रांस्मीशन very fast process velocity of light 3 into 10 to the power 8 meter per second की equal है बराबर है यानि प्रकास के वेके बराबर velocity के साथ heat का transmission होता है के लिए रविड़ा ओके शबाज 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 चलिए अभी तोड़ सा आगे बढ़ते हैं एक पॉइंट को note करिएगा एक पॉइंट और इसका जो मैं आपको भी करवाने वाला हूं वह प्रेक्ट क्या यह यह बहुत गजब का numerical बनता है एक numerical मेंने इसका practice भी करवाया आपको special में भी कर वाया है और मैंने आपके प्लस पे एक क्या बनता है श्रहें दिजीएगा है कि इंटेंसिटी जो सोर्स है उसकी तीवर्ण यानि इंटेंसिती जो conception पोइंट पॉंट मने लिया है उसकी डिस्टेंस उसकी ।ुरी के square के inversely proportional होता है यानि जो intensity of source है inversely proportional d square होता है यहीं वो सवाल था अगर उस्मा की जो तीवर्ता है जो source है कोई भी source है जिसे माल लिजे यहां पे आपने एक चुला जला के रखा हुआ है और उसके द्वारा radiation के द्वारा आपको heat चीए उस्मा चीए तो वो जो source है उस source की intensity आई वो कितनी दूरी पे आपने observation point note किया है जहां पे आपको radiation के रूप में और energy चीए वो distance d के square के inversely proportional होता है यहां से दूरी को दो गुना करने पे तीवर्ता कितनी हो जाएगा intensity 1 by 4 radius को distance को हाप करने पे intensity कितना time हो जाएगा four time से यह सवाल note करके रखना direct आपका numerical बनेगा बहुती गजब का क्यूशन यहां से बनने वाला है उसके लिए तयार रहेगा बिटा के लिए बिटा के लिए बिटा बहुत अच्छे एक बच्चे का बड़ा अच्छा सवाल है आप हमें प्लस वालों की तरह क्यों नहीं पड़ा थे बैटा कभी प्लस पर पढ़के देखाया गया कभी प्लस पर जाके पढ़ना पता चलेगा मैं मैं प्लस पर कैसे पढ़ाता हूं यहां कैसा पढ़ाता हूं तुमारी जो तिंकिंग इसको मैं चेंज नहीं कर सकता लेकिन मैं प्लस पर पढ़ाओ कई यूटूब पर पढ़ाओ कई पर भी पढ़ाओ मैं पढ़ाने में अपने साथ कभी भी मतलब कभी भी मैं अपने आप आपको नहीं कर सकता क्योंकि मैं 100% अपने अबलेटी लगाता हूं चाहे वो यूट्यूब हो चाहे वो प्लस हो चाहे कुछ भी हो समझ में आ रहा है और दूसरी जैसा मैं कंटेंड आपको प्रवाइड करवा रहा है यूट्यूब पर यूट्यूब को चानल लेना नहीं मिल जिस लेवल से आपका कंटेंड त्यार के करवाया जारन आपको विजुम करवा के एफ्जोआ के साथ में नहीं मिलेगा वाथा क्योंकि तेरी सोच में गड़ बड़ है Thai के नहीं और बागी क्या है क्या बतों 6 जिसकी बात अपनि आपके कर रहे है पॉइंट नुमर 6 बड़ा इंट्रेस्टिंग है और पॉइंट नुमर 6 क्या है उसके बार में अपनि आपके बात कर रहे हैं यह प्रकास तरंगों के समान यह प्रकास तरंगों के समान जिसके अपनि आपके बात कर रहे हैं यानि अगर अपनि यह पर यह कहें कि प्रकास तरंग यानि जो light wave है उसके लिए अगर अपनि यह बात करते हैं सेम आएगा समान रहेगा reflection होगा आपका reflection होगा आपका interference वेत्तिकन देखने को मिलेगा diffraction वीवर्तन आपको देखने को मिलेगा इंटर्फेंस हो गया reflection हो गया diffraction हो गया और लास्ट में आपका उसी की समान वेतिगण, उसी की समान वीवर्तन, उसी की समान दुरवण, यानि polarization होता है, यह जैसे light wave की property है न, वो पूरा का पूरा follow करता है, इसी के बाहर में अपनि आपे बात कर रहे हैं, ठीके मिटा, यह सर, बहुत अच्छा सवाल है, यहां से बनाया जा सकता आपका, ए आउसोशित कर ली जाती है, तो उस पे pressure डालती है, दाब डालती है, जिससे हम कहते हैं, विकिर्ण दाब, वैसे यह point आपका, जब मैं आपको electromagnetic wave पढ़ाऊंगा, विद्धुत सुम्ब के तरंगे पढ़ाऊंगा, लास सेप्टर पढ़ाऊंगा, आपका 12th का, उस सेप्टर में यह चीज भी आपको देखने को मिलेगी, विकिन दाब के बारे में बात करूंगा, रेडियेशन प्रेशर की बात भी करूंगा, यानि यह जो रेडियेशन है, जिस सरपेस पे जाके गिरती है, वहाँ पे pressure डालती है, उसे radiation pressure कहते हैं, लेकिन एक्च्वल में इसको neglect कर दिया जाता है, यह pressure feel नहीं होता है, इसको नगणने कर दिया जाता है, अब आता है अगला point आपका, इसके बारे में मुझे कुछ ज्यादा बताने की जरूत नहीं है, इसका जो formula है, वही sufficient है, ज्यादा इस पे time देने की जरूत नहीं है, आपको पता है, यहाँ पे लिखा आप यह मैंने, क्रस्णी का, कोई आपका black body radiation है, क्रस्णी का है, उसके प्रतियकंग छेतर पल पे, unit cross-excellent area से, पर second, जो radiation emit हो रही है, जो weekend उत्सर्जित हो रही है, उसका magnitude, यानि जिसे अपन कह सकते हैं, उत्सर्जन समता, यानि जो आपका emission power है, उत्सर्जन समता है, उसके परंत आप absolute temperature की power 4 के proportional होता है, या या बराबर सिग्मा ते की power 4, formula आपको याद है, numerical बढ़ेंगे, बहुत सारे अच्छे अच्य क्यूशन बढ़ेंगे, ratio वाले सवाल बढ़ेंगे, आपको इस टिपल लो direct पूछ लेगा, आपको solve करना होगा, बहुत ही अच्छा क्यूशन बनता है, बहुत एच्छा क्यूशन बनता है, जिसके बार में अपने आपर बात कर रहे हैं, के लिए ने मिता, शाभास, ओके, के लियर है, शाभास, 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 topic wise प्रैक्टिस करो, करवाएंगे, topik wise भी करवाएंगे, ठेक है, topic wise भी practice करवाएंगे, या आपका ल नियतांग का जिसे स्ट्रीफिन कॉंस्टेंट काते हैं इसकी वीमा वीमा याद रखेगा वीमा याद रखेगा बहुत अच्छा सवाल वड़ेगा वीमा को याद रखेगा यह आपका हो जाएगा यहां पे मैंने पहले लिख दिया है और यह इसकी विल्यू है विल्यू के में जरूत नहीं पड़ेगी लेकिन फिर भी एक बार नजर से निकाल लीजिए तोड़सा टाइम मेरे पास कम है ने तो मैं आपको खुद कमेंट बॉक्स में वीमा पूचता लेकिन मैंने लिख दिया है पहले में क्या परिवर्तन होगा बेटा किसी भी ऑबजेक्ट को हीट देने पर वेट में कोई परिवर्तन नहीं होता लेकिन एक्चल में होता क्या है कि जैसे अपन किसी ऑबजेक्ट को आपने हीट दिया अगर उसको अपन ग्रेविटी में लेके जाए तो उसको अगर उसको मास की तरफ चले जाएंगे ठीक है यह काम आपका करेगा यह आपका डाइमेंशन हो गया इसका यूनिट भी याद रखेगा यूनिट भी बना लीजिएगा यह यूनिट मैंने इसका यहां पर रख दिया है ठीक है सिग्मा का चलो उसके बाद में न्यूटन का सीतलन का नियम न् रख देटन्स लाईब कूलिंग डटी डुटन्स अप़ोण डेटी डारेक्ट प्रपोज्रणी चेंजीन टेम्परियचर यानि डेल्टी के क्ंलिंग यानि रीट जो है आपका रेट ऊफ है यह वो डेरेक्ट कि दे धार से की दर हीट emissions का जो रेट है उसमां से की दर ध्यान दीजिएगा यानि धंडा होने की दर हीट को बाहर निकालेगा उसका उच्रजन करेда तो थंडा ही तो लोगा तो नियम को नियूटन का सीथलन का नियम कहते हैं यही जो लोग आपका नूटन लाओप पे कुलिंग है इसे ही नूटन को लिग कहते हैं जल्दी से बताएं बच्चा के लिए रहे बटा शभास फटा पड़से यहां तक बताईए यह लोग बहुत इंपोटेंट रहने वाले यह लोग बहुत इंपोटेंट रहने वाले ठीक है रेली का क्या सीन है अभी वीडियो आएगा बेटा लगबग डाई बजे डाई सी थीन के बीच में लाइव आ रहा हूं है अगर दें तो कैसे दें क्या करें सारी इंफोर्मेशन डाई बेजी में लाइव आ रहा हूं चारे बच्चे पहुंच जाना अभी उसकी पीपीटी वगरा तयार हो रही है और उसके बाद में डाई बेजी में लाइव आउंगा ठीक है चलो आगे आजाओ वस्तूर परिवेस यानि object और environment के बीच में जो temperature difference ज्यादा होने पर ठंडी होने की दर भी ज्यादा होगी क्योंकि temperature बहुत डिफ्रेंस बहुत ज्यादा है तो इसके ठंडा होने की दर बहुत ज्यादा होगी मैं example देता हूं बैटा गर्मियों में चाय जल्दी ठंडी होती है यह सर्दियों मे गर्मियों में चाय जल्दी ठंडी होती है या सर्दियों में आप काओगे सर गर्मियों में चाय देर से ठंडी होती है सर्दियों में जल्दी ठंडी हो जाती है क्यों क्योंकि सर्दियों में चाय गर्म और environment ठंडा बहुत ठंडा तो environment का और उस चाय का बहुत ज्यादा difference है temperature, गर्मियों में, चाई गर्म है, environment भी तो गर्म है, तो temperature difference कम है, object का और environment का temperature difference कम है, तो उसका cool होने का, ठंड़ा होने का rate भी कम होगा, और अगर temperature difference ज्यादा है, जैसे सर्दियों में, चाई गर्म, environment बहुत ठंड़ा, तो temperature difference बहुत ज्यादा, तो cool होने का rate है, ठंड़ा होने है ठीक है यसूर की आगे बात करते हैं और बहुत यह चालो है लो से बहुतम बाता है तो कोई दिगकत नहीं डारेक्ट याद रखना इसमें जदा अपना दिमातन नहीं पड़ने ने क्या है मैं बता देता हूं according to wind slow maximum intensity जो अदिक्तम ती वरता है उसी के उसी के अलोंग अगर wavelength की बात करें तरंग देरदी की बात करें उस अब्जेक्ट के temperature की बात करें जो कि Kelvin में मुननफल constant होगा यानि Lambda M आपका wavelength है और टी आपका temperature इनका जो multiply है प्रड़क्ट है गुणा है वो एक constant के बरावर होता है B के बरावर होता है और B ही आपका wind का परपोजनली constant है समानों पाती नियतांग है यही आपका wind का विस्तापन नियतांग जिसके बारे में बात कर रहे हैं कोई भी wave है कोई भी तरंग है आपका उसके अधिक्तम ती वरता maximum intensity है उसी के संगत जो भी wavelength उसका परदिया गया है लेमडां问 अगया है यह उसका temperature एक का multiply है वह बिके बरावर होगा इंका multiply है वह ब्राजनली के बरावर होगा उसका यह the कल लिये कि was a नीनट एक न मीट जया मीटर इंटू कैलविन है में इंगली क्लास को लेकर अभी कुछ शूर्टी नहीं है क्योंकि वह सरका बैट नहीं रहा है वापस ऑफिस आना है है ना ऑफिस आनी पा रहे हैं अभी बैट नहीं रहा जब भी कुछ अपडेट होगा तो मैं आपको जरूर बताऊंगा ठीक है य यस के लिए रहे हैं तक सभी बच्चों का यह हमारा आज का फर्मल प्रोपर्टी चेप्टर फिनिस टाइम आपका कम था तो लास्ट में थोड़ा सा मैंने फस्ट करवाया है अगर आपको कोई डाउट रह गया तो एक बार क्लास को रिवर्स करके देख लीजिएगा सारी अगर वीडियो पसंद आया हो तो क्लास को लाइक कर दीजे नए बच्चे आएं तो सब्सक्राइब कर लिए और एहम चीज जिसके बार में बात कर रहा हूं इसके जस्ट बाद में हमारी क्लास होती है यानि मैस की क्लास अभी 12 पीम पे इसलिए टाइम कम था और जो मैस की क कंसेट होगा और उसके बाद में आपका 13 पर यानि ऐड़ बजी आपका टोप 1000 कि क्लास होती है टोप 1000 ही होते हैं क्लास में आके देखना फिल आयागा आपको समझ मेंद आएगा कि क्या कंसेप्त है और वो कंसेट के साथ में करवात है यानि अगर आपका कोई कॉश्प्त क्लास आने वाला मैथ का इसके जस्ट बाद में थैंक यू सो मच पर तेक बच्छा मुझे इस में चीए जो बच्छा इस में है हम आपके लिए खड़े यहां पर तो हमें आपका फुल सपोर्ट चीए सपूर्ट मिलेगा तो और बड़े अपडेट हम आपके अक्टमर में ले झाल झाल